अबर प्रियागराश से आ रही है प्रियागराश में लॉकडाउन लगाए गया है आपको बता दें उत्तर प्रदेश के पांच जिलों में लॉकडाउन लगाए गया है इस वक्त की बड़ी खबर हाई कोट के आदेश पर पांच जिलों में लाउंडाउन लगाए गया है जिनमें कानपूर वारा नसी लखनो प्रियागराश शामिल है आपको बता दे इलहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी सरकार को आदेश दिये हैं इसके बाद यूपी के पांच जिलों में लॉकडाउन लगे ऐसे आदेश हैं आपको बता दे आज ही सियम योगी आदितनात ने एक मीटिंग की थी वर्चुल जिसमें उन्होंने कहा था अभी लॉकडाउन लगाने का ऐसा कोई फैसला नहीं है है ऐसी कोई ऐसा अंदेशा नहीं है लेकिन अब हाई कोड के आदेश पर पांच जिलों में लॉकडाउन के आदेश हैं जिनमें कानपूर वारानसी लखनों शामिल है आपको बता दें आज ही सीम अरविंद केजडिवाल ने एक हफते का लॉकडाउन दिली में लगाया जिसके बाद ये अंदेशा था कि यूपी में भी ऐसा हो सकता है लेकिन योगी आदितनात ने वर्च्वल मीटिंग के दौरान साफ इंकार किया था सम्पूर लॉकडाउन से लेकिन अब इलहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी सरकार को आदेश दिये हैं यूपी के पाँच जिलों में लॉकडाउन के आदेश हैं जिनमें कानपूर वारनसी लखनों शामिल है इस वक्त ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं 26 अपरेल तक लॉकडाउन लगाने के आदेश दिये गए हैं इलहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जिस तरह से कुरोना के जो मामले लगातार बढ़ते जा रहे थे पिछले हफ़ते से उसको देखते हुए सरकार ने अब पाँच जिलों में लॉकडाउन लगाया है ये हाई कोर्ट के आदेश है यूपी सरकार को जो दिये गए हैं पाँच जिलों में जिनमें कानपूर, वारानसी, लखनो, प्रियागराच और गोरक पूर भी शामिल है आज ही यूपी के सियम योगी आदितनात ने वर्च्वल मीटिंग में ये कहा था कि ऐसा कोई इंदेशा नहीं है और समपूर लॉकडाउन से नोंने इंकार किया था लेकिन अब जो खबर आ रही है यूपी के पाँच जिलों में लॉकडाउन जिन में कानपूर, वारानसी, लखनो, प्रियागराच और गोरक पूर शामिल है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इलहाबाद हाई कोड़ में यूपी सरकार को आदेश दिये हैं यूपी के पाँच जिलों में लॉकडाउन, कानपूर, वारानसी, लखनो, प्रियागराच और गोरक पूर इसमें शामिल है जिस तरह से लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे थे जिसको लेकर अब 26 अपरेल तक लॉकडाउन लगाने के आदेश हैं जिन में कानपूर, वारानसी, प्रियागराच, लखनो, गोरक पूर शामिल है नगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे थे इसके बाद ये फैसला लिया गया है इलहाबाद हाई कोड की आदेश है यूपी सरकार को यूपी के पाँच जिलों के लिए जिन में कानपूर, वारानसी, प्रियागराच, लखनो और गोरक पूर सामिल है आपको बदा दे विगत दिनों से जिस तरह से कुरोना सेंक्रमन के मामले बढ़ते जा रहे थे इसको देखते हुए इलहाबाद हाई कोड का ये आदेश आया है जिसमें पाँच जिलों में लॉकडाउन के आदेश दिये गए है जिनकी अवधी 26 अप्रेल तक है इन पाँच जिलों में कानपूर, वारानसी, लखनो, प्रियागराच, गोरक पूर शामिल है इलहाबाद हाई कोड की आदेश है जो उपी सरकार को दिये गए है इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के पाँच जिलों में लॉकडाउन लगाने के आदेश इलहाबाद हाई कोड की तरफ से यूपी सरकार को दिये गए है 26 अप्रेल तक इसकी अवधी निर्धारित की गई है लगातार जो उत्तरपरदेश में करोना किस मामले बढ़ते जा रहे थे जिसके बाद ये आदेश जारी किये गए हैं आदेश को छाउ आदतार है इलहाबाद हाई को क्राट に सरकार को यादेश जारी किये हैं जिन में पाँ जिलों को शामिल किया गया है जिन में कांथ पूर वारानसि लक नव इलहाबाद अब और गोरतपूर शामिल है कि यूपी के पांच दिलों में 26 अप्रेल तक लॉगडाउन के आदेश दिये गए हैं तो बड़ी खबर आपको बता दे जहां यूपी के पांच चहरों में लॉगडाउन के लिए हाई कोट ने बात कही है यूपी में बढ़ते कोरोना पर सक्त हुआ है हाई कोट और राजभानी लखनवू क्रियाग राज वारनसी कानपुर और गोरफपुर इन पांच जिले में लॉगडाउन की सिपारिश की है हाई कोट ने कहा है कि इन पांच जिलों में बढ़ते मामलों को देखते हुए लॉगडाउन लगाया जाना चाहिए तो नमस्कान स्वागत आप सभी का हमारी इस खास चर्चा में आपके साथ में हुए इस पर्या राजभानी लखनव समेथ पूरे उत्तर प्रदेश में हालात कोरोना की दूसी लहर से जबरदस्ट खराप हो चुके हैं उत्तर प्रदेश की बात करें तो रोजाना तीस हजार से ज्यारा मामले आ रहे हैं और राज़्टानी उत्तर प्रदेश की यानि कि लखनव की बात करें तो ये करीब साथवा दिन होगा यानि कि एक हफ़ते से ज्यारा बीत चुका है जब लगातार कोरोना संक्रमितों का नया आंकड़ा 5000 से उपर का रिकॉर्ड बना रहा है जो कि शिकुवार को 6000 तक भी पहुचा था और आज यानि कि कल का ये जो आंकड़ा रहा है 24 घंटों का ये 5000 है अंदाजा लगाईए कि किस बड़ी संख्या में लोग संक्रमित हो रहे हैं इस कोरोणा की दूसरी लहर का शि परिशानी बेड महया हो भी जाए तो उसके बार आपको औक्सिजन मिलने में परिशानी और अगर वो भी आपको मिल जाती है तो उसके बाद जिमे डिसीवर और वो तमाम दवाएं जिनके बड़े अंग्रेजी नाम होते हैं जो कि आपके लिए संजीवनी बूटी जैसी है समय उनको पाने में परिशाने ऑप सिजन की कमी क्या कहेंगे आप इसको जब लोग बड़ी संख्या में उनको चाह minority हैं पहले आप सोग्सिजन की कमी से जूचते हैं फिर उस oxygen के बाटे जाने के mismanagement से जूचते हैं और फिर उसकी काला बाजारी से जूचते हैं आखिर ऐसे में मरीज जो है वो कब तक इंतजार करेगा चाचा करेंगे इसी पर हम हमाईसाद जो महमान जुड़ चुके हैं आईए बिना देर किये उनका परिशे हम आपसे करा देते हैं सपा के तरफ से हमाईसाद मनोज यादव जुड़े वे हैं मनोजी बहुत धनिवार आपका हमाईसाद जुड़ने के लिए स्वागत है और केसी जैन जी हमाईसाद जुड़े वे हैं बीजेपी की तरफ से केसी जी स्वागत आपका हमाईसाद जुड़ने के लिए शुरबातने केसी जी आपके साथ ही करना चाहूंगी राश्ठानी लखनव की हालत इतनी खराब है कि इस वक्त आप देख सकते हैं ये एक डम ताजा अपडेट जो टीवी स्ट्रीन्स पर चल रही है कानपूर गोरकपूर वारण असी राश्ठानी लखनव में लॉकडाउन लगाने के लिए हाई कोट ने कहा है सोचिये मामला कितना गंभीर इस्तर का पहुच चुका है कभी उमीद नहीं की गई थी कि पहले लॉकडाउन जिसमें लोगों की नौकरियां गई व्यापा ठप हुआ इतना जद्दो जहत हमको करनी पड़ी लेकिन क्या हम एक साल एनिकी तीन सो पैसक दिन की सुई घूम के व जोना दिन पर दिन अपने पैर फैलाता चला जा रहा है और उत्तर प्रदेस में मानिय मुखमंत्री योगी आइतनाज जी सुईम कोविट से गर्शित हैं उसके बाद में भी लगातार अधिकारियों के साथ स्वास्त वियाग के अधिकारियों के साथ में डाक्टर्स के पैले ही यह खबर आ रहे ती लगातार की जो अर्शिजन सेलेंडर है वो या तो ब्लैक बार्क लिंग हो रहे हैं और या पिर अर्शिजन सेलेंडर उपलब्द नहीं हो पा रहे हैं उन्हीं सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए 20 लिटर कैपाश्टी का जो प्लांट है उसकी सुरुवात मानिय मुक्मंत्री योगी आइदाजी के दिसारे देश से स्जी पीजी आई में किया जा चुका है और जिससे की लोगों को किलत नहीं हो 20 जार लिटर अगर सेंडर की सुरूआ का इस तरीके के प्लांट की सुरुवात होती है तो लखनों को और आसपास क चेतर भी है तो मानिय रच्छा मंत्री राणा सिंगी ने भी लखनों की तरफ पूरा ध्यान दिया है और यहां पे पांजा लिटर की कैपाश्टी का सिलंडर यहां पे भेजा गिया है तो लगातार उस पर काम हो रहा है लेकिन देखिए जोरिया जी सबसे बड़ी बात यह है कि नोरोना से जो बचाओ के तरीके हैं उन पर हम दोंगों को ध्यान देने की आवशक्ता है और इसलिए मानिय मुक्वत्री जी ने सेनिटाइजर देखिए केसी जी ध्यान देनी की आवशक्ता प्रसार्शन को ही है सरकार को ही है बात वही गोल घूम करके आती है कि जब पिछली बार लॉग डाउंड लगा था और हम सब को पता था कि परिस्थितियां इतनी बिगड़ चुकी है फिर ऑक्सिजन जैसी मूल भूत चीज के रहा है आखर ये प्लांट जो अब लगवाये जा रहा है ये सारी चीजे जो अब की जा रही है ये पहले भी तो यूदिस्तर पे हो सकती थी कि जब केशेज लगातार बढ़ रहे हैं तो हमें आवशक्ताएं जो हैं बढ़ती चली जा रही है और आवशक्ताओं की पूर्थ के लिए उस तरीके के संसाधन हमको जुटाने पड़ रहे हैं जो भयावा इस्तिति वास्तों में कायम हुई है इस इस्तिति का तो तो होगी अभी आप नहीं बताया कि अगर दस दिन का एक वरेज रख ले तो लगवग 5,000 केसे लखनों में आ रहे हैं तो दस दिन में 50,000 केसे की संख्या हो गई हमारी बेवस्ता अगर यह थी कि 20-25,000 केसे पूरे महिने में होंगे और उदस दिन में अगर 50,000 केसे आप अगर आप को बढ़ाया जारा है आपकी चीज लेकर के मनोज आदर जी के पास में आते हूं अगर व्यवस्ताओं को बढ़ाया जा रहा है और अगर व्यवस्थाओं को बढ़ाया जा रहा है तो क्या ये जितने मरीज संकमित हो रहे हैं उनकी तुर्ला में सही बैठ रहा है ये समय आरोप प्रत्यारोप का तो नहीं है और मैं आरोप प्रत्यारोप लगाने पर बिल्कुल नहीं जाओंगा लेकिन एक मूल भूज जो बात है सरकार से सवाल पूछना यह हमारी विजम्मेदारी है कैनेविच की भी जिम्मेदारी आम जनता की भी जिम्मेदारी हो सरकार से सवाल जरूर पूछेगी चुकि सरकार उसकाठ सरकार में है वह जुम्मेदारी आपको जनताने सावब हो रखे है जनता पैयारोब और को बीजार मह भी सरकार नहीं लगा सकती है इससे बड़ा दूसरा मुझे नहीं लगता है कि विस्तो के किसी देश में इस तरह की इस्तित स्वयम से बनी हो लेकिन चुकि अभी अभी आपके टीवी पे चला कि पांच जिलों में मानी हाई कोड के आदेश पे लागडाउन 25-26 तक के लिए लगा दिया गया है हम स्वागत करते हैं मानी हाई कोड का उन्होंने प्रदेश के लोगों की जान की हिपाज़त के बारे में समझा तो उन्होंने लागडाउन लगा दिया सरकार को समझ में नहीं आता है सरकार को यह समझ में आता है कि सब कुछ ऐसा े सक्लता रहेगा तो मैं सरकार साइसा बात कहना बात करोना महामारी को चुनाओं हुआ है कि हम अगर एक का फिंदी चित है यह महामारी एसी महामारी है जो लगातार सक्षन कर रही ठीश में व्स्ड के संवस्ट कंत्तों लेकिन उत्तरप्रदेश और देश की सरकार ने बिलकुल नहीं सोचा और ना संदेल गौर्णा से समान सारे स्टेट को इंदेशित कि कि किसी भी तरीके से दूसरी वेब के लिए आप लोग प्रप्रेशन त्यार रखिए इस वज़े से आज ये बुरी इस्टित बन चुकी है मैं मानिया हाईकोट को धन्यवाद दूगा कि उन्होंने इस बात को सोचा मैं तो एक अनरोज करता हूं सरकार से कि जहां जहां चुनाओ पो चुके है, किर्प्या वहां लाग डाउन कर दिजे, कोई के जिरूत नहीं ठीक है ठीक है आपे लॉक्डाउन की बात कई ठीक है लॉक्डाउन की बात पर केसे जी आपसे लगातार हम अपने टीवी स्टीन से फ्लाश कर रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर कि हाई कोट नहीं आदेश दिया है कि जो पांच बड़े दिले हैं कानपुर वारंसी लखनू प्रयागराज और गोरपपुर वहाँ पे लॉक्डाउन लगाया जाए आप सोचिए स्थितिया कितनी बिगर चुकी है कि खुद माननी हाई कोच इस बात को कह रहा है कि लॉक्डाउन लगाया जाए और फिर एक बार इस लॉक्डाउन से लोगों की नौक्रियां लोगों क रोजी रोटी इन पे संकट मंडराएगा मतब जनता इस वक्त क्या करे अपनी जान बचाए या जान बचाने के बाद जो दूसरी भुकमरी की कगार आएगी नौकरियां और व्यापार ना रहने से उन से जूजे आम आदमी कहा जाए भुकमंत्री जी ने नो बज़े से ले करके सुबा छे बज़े तक था पाथ बज़े तक उसको बढ़ा करके रात्री में रात्री को साथ बज़े से ले करके सुबा छे बज़े तक के लिए उसको कर दिया गया तो इस तरीके से और उसके बाद में जो नाइट जो जो पूरा लागदाउन संडे को लगा, इस तरीके से लगबग 36 घंटे का लागदाउन उत्तर प्रदेश में पूरा हर जिले में रहा, और इसको कांटिनू करने का भी विचार मानिय मुखमंतरी जी का और सासन पर सासन का पहले से ही था, कि सटरडे संडे या संडे को का, कि पाच जिलों में जो करफू की बात कही गई है, तो उसका भी पालन किया जा रहा है, लेकिन देखिए आपने जो बात कहीं कि एक भुकमरी, एक बेकारी, एक गरीब आदमी जो सुबह से साम तक किसी तरीके से सो दो सो पांस रुपए खुंचे लगा करके और में पेशन्ट हो गए हैं, उनकी देखभाल और उनके लिए भी सारी चीजों को मैनेस करने में, तो कि उसमें फिर हर वेक्ति को परमिशन लेनी पड़ेगी, कि जो बीमार है या उसका तिमारदार है, तो इन सारी समस्याओं से आम जनता को न जूजना पड़े, इसलिए नि पीके, इस वक्त बड़ी खबर आपको बता रहा है, जहां पर पांच जिलों में लॉगडाउन लगाया गया है, जिनमें कानपूर, लखनो, वारनसी, प्रियागराज और गोरकपुर शामिल हैं, इलहाबाद हाई कोड के आदेश के बाद ये लॉगडाउन लगाया गया है इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कुरोना के बढ़ते सेंक्रमण को देखते हुए इलहाबाद हाई कोड ने यूपी सरकार को यादेश दिये हैं, जिसके बाद यूपी के पांच जिलों में लॉगडाउन लगाया गया है, जिसकी अवधी 26 अपरेल तक लाग पुर शामिल हैं, बड़ी खबर इस वक्त आपको हम बता रहे हैं, कुरोना के जो मामे लगातार पिछले कुछ दिनों से बढ़ते जा रहे थे, जिसके बाद अब ये फैसला लिया गया है, इलहाबाद हाई कोड के आदेश के बाद अब पांच जिलों में लॉगडाउन ल आख को बढा दें, जिस तरह से यो पी की इन पांच जिलों में सबसे ज्यादा केसे शामने आ रहे थे, सबसे ज्यादा लखनू थे, उसके बाद कानपूर जहां ज्यादा आक्सिजinstant की कमी थी, जहां संक्र्वन ज्यादा था, उसके अधार पर हाई कोड इन पांच जिलों को शामिल किया है जिनमें कानपुर है लखनाउं है व्यागराज गुरकपुर ग्वारनसी कि अच्छा में योगी अशुर्य हमारे साथ जुड़ गई है साथी दो मेहमान केसी जैन सपासी हैं और मनोज यादों हैं आप दोनों ही महमानों को बहुत अस्वागत है जिस तरह से लगातार यूपी में केसेस बढ़ते जा रहे थे अब इलहाबाद हाई कोर्ट ने यादेश दिया है कितना कितनी बड़ी चुनोती की तौर पर देखते हैं केसी जैन जी आप से जाना चाहेंगे देखें ये तो मानिय जुन्यायले का अधिस है उसका सरकार पालन करा रही है और पाचो जिलों में लागडाउन लगाया जा रहा है लेकिन इसके पहले आप देखें कि संडे को पूरा फुल लागडाउन मानिय मुक्मंती जी के दिशाज्रिदेश के बाद पूरे पूरे है जिससे कि यह ना की चाय है और और जो संक्रामल की चाय है इसको तोड़ा जा सके और जहां जहां पर केंसे ज़्यादा आ रहे दुरूट सहरे और जारु बहुंते मिनद्यार बने का पूरे की एऍरिया को सेनीटाइस करने का काम भी लगातार किया जारा है तो ये सारी तयारिया अभी दुपहर में सीम योगी आदित नाद ने वर्च्वल मीटिंग की ती जिसमें उन्होंने किसी भी लॉगडाउन से इंकार किया था आनन फानन में ये फैसला लिया गिया क्या उनको नहीं पता था कि लाबाद हाई कोड की तरफ से ऐसे आदेश आ स ये हैं कि जो गरीब आदमी हैं जो वेरोजगार आदमी हैं जो सुवे से साम तक हमने पहले ही आप से जैसे की कहा कि छोटे छोटे दुकानदार हैं खुंचे वाले हैं फुटपाथ पे बैटने वाले हैं तो ऐसे में फल वाले हैं सबजी वाले हैं और को इस तरीके की जो चोटे बोटे दुकानदार हैं उनको क्या है कि उनको इस stop के बाद में बelines." निया यहाले की आदियस के बाद में वो बिना पर्मीशन के उनके पास बिना पर्मीशन के वो लोग इस तरीके से गो मड़ीं करके फ़ल सब इन छीजों का भी कोई admit है तो और वो कुछी को दिखाने जा रहा है तो उसके पास पर्चे होनी चाहिए उसके पास पर्मिशन होनी चाहिए या फिर उसके पास कोई काड होना चाहिए तो इन सारी चीजों को ध्यान में रख करके कि आम आदमी को कोई दिक्कत ना हो कैसी जैसाब सबसे बड़ा सवाल यह उड़ता है जो रोज खाने कमाने वाले हैं जो रेडी वाले हैं जो जिनका काम ही इस सुबह जितना कमाते उतना खाते उनके लिए का सरकार कुछ मदद करेगी क्योंकि साथ दिन बहुत होते हैं एक आम आदमी के लिए देखे अभी तक क्या है कि विपच्छ जिस प्रकार से पिछले लागडाउन की जिस प्रकार से आलोचना कर रहा था और तब हमारे पास संसाधन भी नहीं तब हमारे पास बद्बूरी थी कि लागडाउन लगाना आज हमार पर बात करें आज यही के दिन केजी एम यू और एक और होस्पिटल को कॉरोना के को फिटल बनाये गया है लेकिन अभी वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं है देखे और राफ्रयल राफ्राल लेटर के बिना वह एडमिट नहीं कर रहे हैं रापको को और लोगो भटक रहें उनका सुबह से शाम तक रेफल रेटर नहीं मिल पार रहा है ताकि उनकी एंट्री हो सके एड्मिट हो सके हो जी देखे 20,000 लिटर का SGPGI में नया प्लांट सुरू कर दिया गया है साथी साथ और भी तमाम जगाहों पे जो प्लांट्स लगें उनकी कैपाश्टी भी बढ़ाई गई है जिससे की सिलंडर आसानी सुखलब दोसके मानिये मुकमंतिर जीने दिसाने देश भी जारी किये हैं कि किसी भी ब्यक्तिकी मौत आक्सिजन की कमी के वज़े से ना होने पाए और जो लोग ब्लैक वार्कटिंग कर रहे थे उनको पकड़ करके उनको जेल भी बेजा जा र देश में ऐसे लोग अपना सर्वत सर्वत नुचार कर रहे हैं कि लोगों की जाद बचाने के लिए दरातल पर नजर नहीं आ रहा ना ऑस्पिटल में तो ऑक्सीजन ही नहीं है डॉक्टर कह रहे हैं बैट बढ़ा हैं लेकिन जो धरातल पर स्थिती बिल्कुल अलग है हम म साथ हैं प्रवक्ता उनके पास अगा मनोजी किस तरह से देखते हैं सरकार कहती कुछ है लेकि धरातल पू तजबीर नजर नहीं आ रही है देखें मैं एक सब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं फोकस होना सरकार करोना महामारी को लेकर फोकस नहीं एक बात कह दी गए कि मुखव हुआ नहीं सरकार को जिस तरीके से इस महामारी को लेकर लड़ाई लड़नी चाहिए थी वो लड़ाई सरकार लड़ती नजर नहीं आ रही है यह मेरे आरोप नहीं है यह सरकार से सीधा मेरा सवाल है सरकार अगर कुछ कर रही है बैतर करने की कोशिस कर रही है तो बताए के एक नई गाइडलाइन इसी बनानी है इसमें गरीब आदमी को खाना में सके और जनता को आप विस्वास दिलाईए अगर स्टप वाइस यानि वन वन वीक कभी लागडाउन होता है वन वीक उपन रहता है और जनता के लिए विवस्था करिए जनता जो गरीब आदमी हर कोई बुक है नहीं नहार कोई बुक समर जाएगा उसारे ऐसे लोग इसे लोग इनके पास खाने को गवाओं में तो वैसे भी कोई दिक्कत ने महानगरों के बारे में आपको सोचना है और पार जिलो जिलो जी आपसे पूशना चाहूंगी केसी जी दूसरे चरन का पंचाय चु जो की बहुत महतिपून थे सरकार ने उनको रोका नहीं सरकार लगातार वहाँ पर प्रचार भी होता रहा आद दूसरे चरन की वोटिंग हुई कितनी असमंज़स सिस्थिती है कि उस वोटिंग के खत्म होने के बाद पास शेहरों में लोगडाउन का आदेश आता है उसके पांच जिलो में एक तने से लॉकडाउन के आदेश जो दिया गया है आपको नहीं लगता है कि लोगों की बीच इससे एक तने का भ्रह्म पैनिक इस तनी कि स्थिती पहलेगी नहीं देखिए ये एक तो पहली बात देख कि मानिय नहायले का आदेश है इसका पालन कराया जाएगा दूसरी बात जो आपने सवाल किया कि जो है चुनाव हो रहे हैं तो देखिए जो ग्राम पंचायत के चुनाव हो रहे हैं वहाँ पे बहुत सारी चीजों का लगातार पालन किया जा रहा है और सरकार के द्वारा सासन प्रसासन के दूआरा कराया जा रहा है और तो इस तरीके की जो चीजे हैं वो तो समस्या नहीं है समस्या यह है कि जो गरीब आदमी है यह कर्फियू यह अलग अलग तरीके के प्रतिबंद की स्थितिया बनेंगी तो लोग किस तरह से समालेंगे आप अंदाज़ा लगाई यह लिए लोग भटक रहे हैं और पताल में नहीं मिल रही तो वह अपने प्राइवेट वहिकल करके ऑक्सीजन सप्लाई करने वाली एज जेपी ने जो यह लोग डाउन पाज जीलों में किया है अब इस्तियां क्या निंतर में आएंगी एक छोट ब्रेक लिए फॉरण हाजिर होंगे